उन्यासी प्रतिशत घटा उन्यासी दशमलव एक घटा अट्ठावन और एक बटा दस। ये अलग अलग संख्याएँ हैं अलग अलग रूप में और इन्हें घटाने के लिए सबसे पहले हमें इन सारी संख्याओं को एक प्रकार से लिखना होगा। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ ये प्रतिशत है, यहाँ पे ये मिश्रित संख्या है, यहाँ पे ये दशमलव है। तो चलो क्यों ना इन सारी संख्याओं को हम दशमलव के रूप में लिख लें। तो यह है उन्यासी प्रतिशत उन्यासी प्रतिशत यानी कि उन्यासी बटा सौ तो ये जो संख्या है यह है शून्य दशमलव सात नौ। इसमें से हमें घटानी है ये संख्या और ये तो पहले से ही दशमलव के रूप में तो यह घटा उन्यासी दशमलव एक और इसमें से हमें घटानी है ये संख्या, ये अट्ठावन और एक बटा दस। एक बटा दस होता है शून्य दशमलव एक तो ये संख्या हो जाएगी, यहाँ पे ये घटाना है हमको अट्ठावन दशमलव एक। अब यहाँ पे मेरी एक समस्या ये है कि ये बहुत ही छोटी संख्या है, ये है शून्य दशमलव सात नौ और इसमें से हमें घटानी है ये दो बड़ी बड़ी संख्याएँ। और ये तो मुझे पसंद नहीं आता, तो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे यहाँ पे हम अगर ऋणात्मक चिन्ह बाहर ले लें तो ये क्या बन जाएगा, ये अंदर ये अंदर बन जाएगा, ये हो जाएगा धनात्मक है तो ये हो जाएगा ऋणात्मक, ये ऋणात्मक है तो ये हो जाएगा धनात्मक, और ये भी ऋणात्मक है तो ये हो जाएगा धनात्मक। तो तुम अगर देखो तो ये ऋणात्मक गुणा ऋणात्मक तो यहाँ धनात्मक है, और ऋणात्मक गुणा ये धनात्मक तो तो ऋणात्मक होता है, और ये ऋणात्मक गुणा धनात्मक तो यहाँ पे भी ये ऋणात्मक है। तो चलो बात तो सही है यहाँ पे, बस फ़ायदा ये हुआ है अब कि अब हम इन दो बड़ी संख्याओं को जोड़ सकते हैं और जो उत्तर आएगा उसमें से ये जो छोटी सी संख्या है इसको हम घटा देंगे। तो चलो इन दो बड़ी संख्याओं को हम जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास है उन्यासी दशमलव एक, जिसमें हमें जोड़नी है ये संख्या, ये है अट्ठावन दशमलव एक। तो इन दोनों संख्या को हमें जोड़ना है। तो यहाँ पे एक और एक जुड़ के होगा दो, दशमलव यहाँ रहेगा, नौ और आठ होते हैं सत्रह, तो एक यहाँ लिख देता हूँ और सात यहाँ लिख देता हूँ तो सत्रह हो गए। तो एक और सात आठ, आठ और ये पाँच हो जाएंगे तेरह। यानी कि ये जो यहाँ पे ये जो दो संख्याएं हैं इनको जोड़ के हमें मिल रहा है एक सौ सैंतीस दशमलव दो। इसमें से हमें ये वाली संख्या, ये वाली संख्या हमें घटानी है, तो चलो घटा देते हैं। तो एक सौ सैंतीस दशमलव दो में से हमें घटानी है ये संख्या। अब दशमलव के नीचे मैं दशमलव लिखूंगा, तो यहाँ पे हमारे पास है शून्य दशमलव सात और ये नौ, तो इन्हें हमें घटाना है।
तो देखते हैं घटाने पे क्या मिलता है। अब यहाँ पे कुछ है नहीं तो यहाँ तो मैं शून्य लिख देता हूँ। अब शून्य से नौ घटाना है, शून्य तो नौ से छोटा होता है तो ये तो नहीं घट पाएगा, तो यहाँ से एक संख्या ले लेते हैं तो ये बन जाएगा दस, लेकिन साथ ही साथ ये दो नहीं ये एक रह जाएगा। तो दस में से जब नौ जाएंगे तो तो बचने वाला है एक। आगे बढ़ते हैं, अब एक में से हमें घटाना है सात। अब एक तो छोटी संख्या उसमें से तो सात नहीं घटेगा, तो यहाँ से एक संख्या यहाँ ले लेते हैं तो एक ये बन जाएगा ग्यारह। अब ग्यारह में से सात घट सकते हैं तो ये हो जाएगा चार, दशमलव के नीचे रहेगा दशमलव, लेकिन ये जो सात है ये सात ने एक संख्या यहाँ दी थी तो ये होने वाला है छः। अब छः में से शून्य जाएंगे तो यहाँ छः बचेगा, तीन में से घटाने के लिए कुछ है नहीं तो ये तो तीन ही रहेगा, और एक में से भी घटाने के लिए यहाँ कुछ है नहीं तो ये एक ही रहेगा। तो ये जो कुल यहाँ पे जो हमें जवाब मिल रहा है, बाहर ये ऋणात्मक का चिन्ह है और अंदर अंदर हमें ये एक सौ सैंतीस दशमलव दो और ये घटाने पे हमें मिल रहा है यहाँ पे एक सौ छत्तीस दशमलव चार एक। अब ये ऋणात्मक चिन्ह को दे देते हैं अंदर, तो अब ये ऋणात्मक एक सौ छत्तीस दशमलव चार एक।